हलो एवरेवन विल्कम टौ मी चानल आज हम इस पीरेलचंती ऐल हैं in ow particular in decimal fraction के दाल चुके first हमारा right hand words और second हमारा right the decimal fraction आज हम करने वाले हैं कि किसी भी fraction को decimal fraction में कैसे express करते हैं और कैसे convert करते हैं चाहे वो कैसा भी fraction क्यों नहीं हो चाहे वो mixed fraction ही क्यों नहीं हो उसे हम decimal fraction में कैसे convert करेंगे So, let us see First one See, here I have written 2 by 10 2 by 10 आपको ना नीचे देखना है नीचे यहाँ पर क्या है 10 10 means कितने 0 है How many 0s are there? 1 0 So, just एक dessert के पहले यहाँ पर point लगा दो एक dessert के पहले जैसे यहाँ 2 है So, 2 के पहले आपकर यहाँ point हो जाएगा अब point हम लोग ऐसे normally लिखते नहीं है So, point के पहले we'll just put a 0 So, हमारा बन गाई यह 0.2 Clear? Next लेखो 368 by 1000 नीचे कितने 0 है? 1 2 3 तो उपर में 3 dessert के पहले हम point लगाएंगे 3 dessert के पहले हमारे dessert के 368 3 dessert 1 2 3 यह तो अलएड़ी 3 dessert हो रहे है इसके पहले हम क्या पूट करेंगे? Point and we'll put a 0 So, our answer will be 0.368 Clear? Next 606 by 10 By 10 नीचे कितने 0 है? कितने 0 है नीचे? Just 1 0 है 10 है वापर ठीक है? तो उपर में just 1 dessert के पहले हम लोग point पूट करेंगे 1 डिजट 1 1 के पहले just put a point यह चीज़ हमेशा हमें याद रिखना है कि हमें right hand side से count करना है ऐसा नहीं यह left side सेther count कहें 6 के बाद यहीं पे point ढाल दिये It will be wrong हमेशे हमें right side से अ qaun't करना है यहाँ पे भी हम right के पहले right ठीक है? 2 के पहले point ढले यहाँ पे भी 1, 2, 3 के पहले point ढले थे right side से आम है count कना है यह है 1, 2, 3 3 के पहले point Same here एक 0 है तो 1 के पहले point ही, एक digit होगे, एक digit के पहले होगे हमारा point तो आर आंसर विल बी 60.6, clear? I hope आपको समझ में आ रहा हूँ, next So now here see, यह जो हमारा दिया गया है, यह mixed fraction में दिया गया है 4, 17 by 10,000, चेक है? यहां पे यह जो part होता है, यह part यह हमारा integral part होता है Integral part मतलब point के पहले, suppose 1, 2, 3, 4, .3687 ऐसे करके suppose कोई number लिखते हैं, चेक है? तो यह जो point के पहले वाला जो part होता है, जो हमारा normal होता है यह होता है, once, tens, hundred, thousand, यह part हम यहां लिखते हैं, side में, चेक है? और यह जो 3, 6, 8, 7 है, जो हमारे 10 से शुरू होता है, ten, hundred, thousand, ten thousand Remember? मैंने last video में आपका बताया भी है कि वो ten से शुरू होता है, ten, hundred, thousand, ten thousand और सब में THS लगता है वो हमारा यह वाला part होता है, 70 ठीक है, point के बाद का यह point है, यह वाला part है और point के पहले का यह part है सो यह, पहले हम लिखेंगे, four लिख दिये, अब यह वाला point सारा है, कुछ तो point में का, so we'll put the point here अब नीचे देखे, कितना जिरू है one, two, three, four नीचे four जिरू है तो यहाँ पर four desert के पहले हमारा point होना चाहिए four desert के पहले यहाँ पर कितने desert है, only two desert are there one and seven से दो desert है four desert के पहले point होना चाहिए, so what we will do इसके पहले, zero, zero clear, क्या कर रहे है हम लोग यह आपका कौन से place हो गया यह होगे आपका thousand का place और यह होगे आपका ten thousand this is the thousandth place और यह होगे ten thousand के place hundred और tenth के place खाली है तो hundred और tenth के place में we will put a zero so our answer will be four point zero zero one seven clear same way, see here sixteen, thirteen by hundred thirteen by hundred, तो पहले हम यह ही लिखते है यहाँ पर कितने zero है, two तो यहाँ पर two desert के पहले point so one three के पहले आपका point और point के पहले तो आपका वो sixteen लगे रहे हैं see the next one, कितने है, one, two, three यहाँ पर thousand है तो thousand के लिए यह तो आपका thousand का place हो गया, nine अब thousand लाने के लिए hundred के place में तो कुछ नहीं है tens का place में कुछ नहीं है, यहाँ पर three zeros है so we'll put one, two अब यह three desert बन गया, one, two, three three desert हो गया, अब यहाँ पर point डालो और फिर यह वाला जो number है, यह हम यहाँ लिए लिए, that is the integral part वो हम यहाँ लिए लिए, clear? part लिखेंगे, so हमें हमेशा count करना है, right hand side से, we have to start it from the right hand side कभी भी यहाँ से count नहीं करेंगे, one, two, three, यहाँ से count करोगे, point लगाओगे, seven, zero, three के बाद point लगाओगे, four यह आपका पूरा wrong हो जाएगा, हमेशा हमें point इसके, right hand side से start करके, आपको point लगाना है यहाँ जितने भी numbers हो, नीचे zero देख के आपको point लगाना है, नीचे कितने है, three zeros, so one, two, three, three के पहले point, ठीक है, यहाँ नीचे कितने zeros थे, four, तो four के पहले point होना चाहिए, उपर हमारा number से दो ही है, तो दो को वो last में लिखेंगे, उसके पहले हम लोग ज़स्ज जिरो and then four, clear, I hope you have understood, okay, thank you for watching, yes one more thing, if you have understood, then please like this video and subscribe my channel, okay, thank you for watching.